देखिए कल जो 31 तारिक को नू में घटना हुई बहुत ही एक दुरभागेपुर्ण घटना है इस घटना के होते ही जब हमको पता लगा तो हमने अपने पुलिस के सब उचादेगारियों को डीजीपी साब, एड़ीजी सियाइडी, एड़ीजीपी लाइंड ओडर और अन्य आसपास के जलों से भी पुलिस को तुरंत वहां रवना किया, दोपेर दो बजे के आसपास की घटनाएं हैं, घटना इस परकार हुई के वहां समाज की एक यात्रा जो हरवश निकलती थी, उसका आयोजन किय जा दे रहा था, और कुछ लोगों ने एक श्रेंत रच करके उस यात्रा पर आक्मन करना शुरू किया, और आक्मन नकेबल यात्रा पर, बलके पुलिस के उपर भी उन लोगों ने किया, जिसके परणाम सुरूप, यात्रा को भी भंग किया गया, और बहुत से स्थानों प पर आगजिनी के घटनाएं हुई गाड़ियां जला दी गई निश्य रूप से एक बड़े शरंद्र का कहिना का इसा लगता है अब काफी मात्रा में मैं कह सकता हूँ के पुलिस ने और जो केंदर सरकार की और से हमने निवेदिन किया था वहां से जो केंदरिय सुरक्षावल सोला कंपनीज वहां पहुँच चुकी हैं तीस कंपनीज हर्याना पुलिस की भी वहां पहुँची हैं इन सब ने नू में सिति को सामने किया है आसपास के जलों में भी छुटपुट घटनाएं जो हुई थी चाहे वो पलवल की हैं गुरुगराम की हैं तो काबू पालिया गया है सब जलों में शांती स्थापत इस समय की गई है फिर भी एतियात के तौर पर वहां कर्फियू लगाया गया है कुछ जलों में 144 धरा भी लगाई गई है सारी नजर रखी जा रही है जो लोग इस शडंतर में नू से बाहर के भी शामिल हुए हैं उनक लोगों के खिलाफ अभी नामजदू को किया गया है उनको रहासत में लिया गया है चानवीन के बाद जो भी दोशी लोग होंगे उनके खिलाफ सक्त करवाई की जाएगी किसी भी उपदरूई को बक्षा नहीं जायागा और जिन लोग का नुक्सान हुआ है जानी नुक्स अथ्वा माली नुक्सान है इन सब को मौज़ा जरूर दिया जायेगा और मैं अपील भी करता हूँ कि जहां जहां इस परकार की घटनाएं हुई है जनता के सब लोग शांती भाल करने के लिए आगे आए अड्मिस्रेशन ने भी शांती कमीटी की जो एक मीटिंग की है उस के अनुसार मैं आशा करता हूँ कि सब लोग शांती बनाने में और सयोगी होंगे और आगे कोई स्थिती न बिगड़े इस परकार का सुनिश्चत जरूर करें